हेलो दोस्तों, मैं सुप्रिया आप सभी को Supriya education hub YouTube channel पे स्वागत करती हूँ। आज के वीडियो लेक्चर में क्या करने वाले हैं, पिछले वीडियो लेक्चर में मैं आप सभी को जो भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन था ये सभी बता चुकी हूँ। आज के वीडियो में हम लोग देखेंगे ये सभी क्वेश्चन का सॉल्यूशन। तो चलिए आज से सॉल्यूशन करते हैं। पहला नंबर क्वेश्चन क्या था, define elastic constant and deduce a relation among them. चलिए सबसे पहले हम लोगों को डिफाइन करना है ये इलास्टिक कांस्टेंट क्या होता है। तो पहले इलास्टिक कांस्टेंट का डिफिनेशन देख लीजिए। तो होता है हम लोग का elastic constant measure the proportionality between strain and stress in a crystal. मतलब ध्यान से समझिए, इलास्टिक कांस्टेंट एक रेशियो प्रोपोर्शनल होता है किसके, स्ट्रेन और स्ट्रेस के। देखिए मैं समझाना चाहूँगी, आप लोग समझने की कोशिश कीजिएगा। देखिए फिजिक्स को अगर आप लोग रटने की कोशिश कर रहे हैं तो फिर सोचिए बहुत दिक्कत होने वाली है एग्जाम में, समझने की कोशिश कीजिए। इलास्टिक कांस्टेंट होता है, elastic constant measure the proportionality between strain and stress in a crystal provided that the strain is not so large as to violate Hooke's law. Okay, तो देखिए हम लोगों का क्या होता है, ये हम लोगों का होता है, देखिए स्ट्रेस, ये प्र हम लोग इलास्टिक इलास्टिसिटी पढ़ रहे हैं ना, इलास्टिसिटी, इलास्टिक कांस्टेंट पढ़ रहे हैं। इलास्टिक कांस्टेंट क्या होता है, तो इलास्टिक कांस्टेंट जो होता है ना, ये, ये होता है, देखिए stress directly proportional to strain के होता है। तो अगर आप लोग करते हैं प्रोपोर्शनलिटी साइन को हटाते हैं, देखिए ध्यान दीजिए, अगर आप लोग प्रोपोर्शनलिटी साइन को हटाते हैं तो कोई ना कोई कांस्टेंट आएगा इनटू स्ट्रेन, तो यहाँ से ई क्या आ जाएगा आप लोगों का, स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन। समझिए मैं समझाने की कोशिश करती हूँ, फिर हम लोग लैंग्वेज की तरफ जाएंगे। तो हम लोगों का इलास्टिक कांस्टेंट जो होता है ये होता है का, क्या, ये होता है हम लोग का proportionality between stress and strain. Okay, यही होता है हम लोग का इलास्टिक कांस्टेंट। यही इलास्टिक कांस्टेंट को डिफाइन करना था, समझिए। इलास्टिक कांस्टेंट हम लोगों को मेजर करता है proportionality between strain and stress in a crystal, okay, provided that the strain is not so large as to violate Hooke's law. तो ये हम लोग का इलास्टिक कांस्टेंट का डेफिनेशन है। तो हम लोग का इलास्टिक कांस्टेंट तीन टाइप का होता है। देखिए यहाँ बताना है define elastic constant and deduce a relation among them, मतलब इलास्टिक कांस्टेंट के बीच में जो रिलेशन होता है ना वो बताना है। तो हम लोग का इलास्टिक कांस्टेंट के कौन कौन टाइप होते हैं, अगर टाइप पता होगा वो कौन कौन सा टाइप होता है तभी तो हम लोग उसके बीच में रिलेशन इस्टेब्लिश कर पाएंगे। ओके, तो ये हम लोग के तीन टाइप का होता है। एक होता है हम लोग का Modulus of regidity, और उसको Young modulus भी बोलते हैं कोई, और इसका डिनोट करने का तरीका है किसी किसी बुक में कुछ और रहता है, किसी किसी बुक में कुछ और रहता है, मैं दोनों बता दूंगी ताकि आप लोगों को दिक्कत नहीं होगा, क्योंकि अगर आप लोग कहीं और से भी पढ़े होंगे तो। और हम लोगों का दूसरा होता है bulk modulus और तीसरा होता है Modulus of regidity और शियर मॉडुलस। ओके, तो देखिए इलास्टिक कांस्टेंट का डिफिनीशन समझ गए। तीन टाइप का होता है, कौन कौन, modulus of elasticity, bulk modulus और Modulus of regidity, या फिर इसको शियर स्ट्रेस के भी नाम से जानते हैं। ये जो हम लोग डिनोट, मतलब पहले डिनोट देख लीजिए, डिनोट कैसे करते हैं। हम लोगों को ये तीनों में रिलेशन बताना है, मतलब हम लोग को ई के जी, ई के जी में एक रिलेशन होता है, ओके, जो कि मैं पिछले वीडियो में बताई थी थोड़ा सा, यही रिलेशन होता है हम लोग को ई के जी। ओके, तो E equal to nine K G upon three K plus G, यही हम लोगों का रिजल्ट जो है वो डिराइव करना है। तो आप लोग के एग्जाम में ऐसे भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है, ये रिलेशन दे के पूछा जाएगा derive this, okay, derive this equation, ऐसे भी पूछा जा सकता है, या फिर पूछा जा सकता है डिराइव द, मतलब कि यही deduce a relation among them. Okay, तो इलास्टिक कांस्टेंट ये तीनों होता है, modulus of elasticity, bulk modulus और modulus of rigidity. Modulus of elasticity को ई से डिनोट करते हैं, bulk modulus को के से करते हैं। देखिए Modulus of elasticity को ई से भी करते हैं और गामा से भी करते हैं। Okay, sorry, modulus, modulus of elasticity को हम लोग ई से भी करते हैं और गामा से भी करते हैं। सेकेंड आता है हम लोग का bulk modulus, इसको के से भी डिनोट करते हैं और ईटा से भी करते हैं। और लास्ट आता है Modulus of regidity और शियर स्ट्रेस, तो इसको हम लोग कैसे जी से डिनोट करते हैं। तो हम लोग को अब क्या करना है, इस तीनों में, इस तीनों में रिलेशन बताना है। लेकिन मैं ये बल्क ये Modulus of elasticity क्या होता है, bulk modulus क्या होता है, Modulus of regidity क्या होता है, इसको भी एक्सप्लेन करेंगे, उसके बाद हम लोग इसका रिलेशन देखेंगे। ओके, चलिए देखिए Modulus of elasticity क्या होता है हम लोग पहले समझेंगे। पहले थोड़ा सा डेफिनेशन पढ़ लीजिए फिर समझते हैं। When equal and opposite forces are exerted, okay, when equal and opposite forces are exerted on a body along one direction, only the change in length per unit along that direction is called linear or longitudinal strain, and force acting per unit area of cross section is the longitudinal stress within the limit of elasticity. देखिए अगर ये सभी बातें आप लोग को याद नहीं रहती है तो इतना भी लिख दीजिएगा चलेगा। Within the limit of elasticity ये लिखना जरूरी है। Within the limit of elasticity the ratio of longitudinal stress to longitudinal strain is called the Young modulus of the material of the body. देखिए ये आप लोगों को नहीं समझ में आया होगा बिल्कुल भी, मैं समझाती हूँ अभी। तो ये इतना तो समझ में आ गया है ना, इलास्टिक कांस्टेंट जो होता है वो हम लोगों का होता है, क्या होता है, ratio of stress to strain. ये समझ में आया या नहीं आप लोगों को? आ गया। चलिए अब हम लोग क्या देख रहे हैं, Young modulus देख रहे हैं। तो Young modulus को किससे डिनोट करते हैं, गामा से करते हैं और ई से भी करते हैं। अभी गामा ही रहने दीजिए, जब काम आएगा उससे हम लोग करेंगे, गामा तब तक रहने दीजिए, क्योंकि ज़्यादातर Young modulus को गामा ही देखी हूँ मैं, और बहुत सारे बुक में ई भी देखी हूँ, इसलिए मैं दोनों बता दी हूँ।
तो हम लोग का देखिए अभी हम लोग पहला क्या पढ़ रहे हैं, Young modulus, और इसको हम लोग बोलते हैं क्या, Modulus of elasticity. तो ये हम लोगों का जो होता है ना, जो Young modulus होता है, तो ये हम लोगों का रेशियो होता है किसका, देखिए स्ट्रेस तो है तो ऊपर आप लोगों का लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस आ जाएगा और नीचे स्ट्रेन तो रहेगा, लेकिन ये हम लोगों का लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन आ जाएगा। समझ में आया क्या होता है, लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन हो जाएगा। अरे यहाँ पे स्ट्रेस लिखा हुआ है, ओके स्ट्रेस बोली हूँ, लिखने में थोड़ा सा गलती हो गया। ऐसे ये तो लिखना नहीं है, मैं नोट्स अच्छा तरीके से लिख के लाई हूँ ताकि आप लोग उसमें से अच्छे से लिख सकते हैं। तो हम लोग को elastic constant stress upon strain होता है, इलास्टिक कांस्टेंट का ही टाइप है, तो इसमें भी हम लोग का रेशियो स्ट्रेस और स्ट्रेन का ही होना चाहिए। लेकिन ये हम लोग को Modulus of elasticity होता है, तो ये हम लोगों का लॉन्गिट्यूडनल के बारे में, मतलब कि longitudinal stress upon longitudinal strain इसका हो जाता है। अगर आप लोगों को स्ट्रेस का फॉर्मूला नहीं पता है तो मैं बता देती हूँ, फोर्स अपॉन एरिया होता है, और स्ट्रेन का जो फॉर्मूला होता है वो होता है change in length upon original length. तो यहाँ से हम लोगों का क्या आ जाएगा, एफ अपॉन एल, और ये एल ऊपर जाएगा डेल्टा एल। तो हम लोगों का यहाँ से Young modulus जो आएगा वो हो जाएगा F L A delta L. Okay, ये हम लोगों का क्या है, Young modulus हो गया। Young modulus को किससे डिनोट करते हैं, गामा से। Young modulus क्या होता है, देखिए ये सभी बातें समझ लीजिएगा तो आप लोग रटिएगा भी नहीं तो फिर भी एग्जाम में लिख सकते हैं। Young modulus क्या होता है, ये रेशियो होता है लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस और लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन से। स्ट्रेस क्या होता है, ये स्ट्रेस अगर किसी भी बॉडी में फोर्स लग रहा है ए और उसका क्रॉस सेक्शनल एरिया ए है तो दोनों का रेशियो हम लोग का स्ट्रेस कहलाता है। ओके, तो यही बस यहाँ पे बुक कहाँ से आ गया, तो यहीं पे हम लोग को यही बात जो मैं आप लोग को समझाई हूँ ना वही लिखा हुआ है। देखिए, when equal and opposite forces are exerted on a body along one direction only, सिर्फ एक ही डायरेक्शन में फोर्स को लगाया जा रहा है F, okay, direction only, the change in length per unit along the direction is called the linear और longitudinal strain and force acting per unit area cross section is called longitudinal stress. Okay, stress क्या होता है, फोर्स पर यूनिट एरिया, वही लिखा गया हुआ है। और स्ट्रेन क्या होता है, हम लोग का वही चेंज इन लेंथ पर ओरिजिनल लेंथ। तो within the limit of elasticity the ratio of longitudinal stress to longitudinal strain is called the Young modulus of the material of the body. तो इस तरीके से आप लोग को अच्छा सा डिफिनेशन लिख सकते हैं। और ये हम लोग क्या कर लिए, ये हम लोग एक लेंथ का मान लिए, क्या मान लिए, एक इसको सिलेंडर है, ओके, एक सिलेंडर है जिसमें हम लोग इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन ले लिए, क्या ए है, और इसको जब हम लोग फोर्स लगाएँगे ना, देखिए ये हम लोगों का एक सिलेंडर है, अरे कुछ नीचे रखूँगे ना तो फिर सही आएगा। चलिए देखिए ये हम लोगों का एक सिले-, ओ सॉरी, ये हम लोगों का एक सिलेंडर है, ओके। तो इस पर अगर हम लोग फोर्स लगाते हैं तो ये कुछ जो है ना, ये कुछ मतलब कि ये घिंच जाएगा, मतलब कि एलोंगेट हो जाएगा। तो ये आप लोगों का डेल्टा एल एलोंगेट होगा। इसका एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन क्या है, ए है, और फोर्स इस पे क्या लग रहा है, फोर्स लग रहा है ए। तो स्ट्रेस क्या हो जाएगा, फोर्स अपॉन ए, और इसका ओरिजिनल लेंथ जो था एल था, और फोर्स लगाने के बाद ये डेल्टा एल जो है वो एलोंगेट हो गया। तो ए, हम लोग का स्ट्रेन का फॉर्मूला अगर पूछूँ तो वो होता है ओरिजिनल लेंथ है, ओके, अपॉन मतलब कि ये जो एलोंगेट हुआ है वो अपन ओरिजिनल लेंथ, मतलब डेल्टा एल अपॉन एल होता है। यहाँ से समझिए अच्छे तरीके से। देखिए हम लोग क्या लिए, एक let the length of wire, wire है जो कि सिलेंड्रिकल है, let the length of wire is L and its area of cross section is A, let its length increase by delta L. Okay, delta L इसका लेंथ इंक्रीज हुआ कब, when equal and opposite forces F are exerted along length. जब हम लोग इस लेंथ पे जब हम लोग फोर्स लगाए तो हम लोग का कुछ ये जो खींच गया है तार। ओके, अगर कोई तार है तो अगर हम लोग इस पर फोर्स लगाते हैं जोर से तो वो थोड़ा सा घिस जाता है ना तार को, अगर आप लोग करके खींच के देखिएगा थोड़ा सा घिस जाता है, तो वही कुछ लेंथ जो है ना वो एलोंगेट होता है, वही लेंथ जो एलोंगेट हुआ है ना वही हम लोगों का डेल्टा एल है। ऐसे ज़्यादा आप लोगों को समझने की कोशिश नहीं कीजिए, रहने दीजिए, ज़्यादा दिमाग को जोर नहीं दीजिए, बस समझ लीजिए क्या हम लोगों का एक वायर है जिसका लेंथ एल है और जिसका क्रॉस सेक्शनल एरिया ए है और इसमें लेंथ डेल्टा एल बढ़ जाता है जब हम लोग इसमें फोर्स लगाते हैं तो। ओके, तो हम लोगों का लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस यहाँ से फोर्स अपॉन एरिया आएगा और लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन ये आ जाएगा। और Young modulus का डिफाइ-, Young modulus का डिफिनेशन क्या बोलता है, हम लोगों का लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेस और लॉन्गिट्यूडनल स्ट्रेन का रेशियो होता है Young modulus. तो हम लोग यहाँ से Young modulus, Young modulus को गामा से डिनोट करते हैं। Young modulus gamma of the material of the wire is longitudinal stress to longitudinal strain, तो force upon area upon delta L upon delta L. और यहाँ से हम लोग Young modulus निकालेंगे और Young modulus का यूनिट जो होगा वही होगा, क्या होगा, जो स्ट्रेस का होगा। स्ट्रेन यूनिटलेस होता है, क्यों, क्योंकि दोनों लेंथ, लेंथ ये भी लेंथ है ये भी लेंथ है, तो दोनों का यूनिट सेम होगा तो कट जाएगा। तो जो यूनिट स्ट्रेस का होगा ना वही यूनिट आप लोगों को Young modulus को भी देखने को, देखने को मिलेगा। The units and dimension of gamma are same as the are those of stress. Okay, जो स्ट्रेस का आप लोग का यूनिट होता है ना वही होगा। तो ये हम लोग क्या समझे, ये हम लोग समझे हैं Modulus of elasticity और Young modulus, इसको गामा और ई दोनों से डिनोट करते हैं। अब हम लोग नेक्स्ट क्या देखेंगे, bulk modulus देखेंगे, फिर Modulus of rigidity समझेंगे, उसके बाद हम लोग ये, ये तीनों के बीच में रिलेशन डिराइव करेंगे। ओके, चलिए अब bulk modulus देखा जाए। देखिए ये क्वेश्चन आप लोगों को ऐसे भी पूछा जा सकता है, पूछने का क्वेश्चन बहुत तरीका हो जाएगा। Explainthefollowingterms, पहला Young modulus, दूसरा bulk modulus, तीसरा आप लोगों को पूछ दिया जाएगा, तीसरा पूछेगा Modulus of rigidity और चौथा Poisson ratio. Okay, Poisson ratio बहुत, बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, चौथा में ये दे देगा और एक क्वेश्चन तैयार हो गया इससे। ओके, ये भी क्वेश्चन बहुत सारी यूनिवर्सिटी में पूछा जाता है। देखिए bulk modulus क्या होता है, when a uniform pressure is applied all over the surface of a body changes, the change in volume per unit volume, the change in volume, the change in volume per unit volume of the body is called volume strain. देखिए अभी हम लोग थोड़ा देर पहले क्या देखे, लेटरल स्ट्रेन। लेटरल स्ट्रेन में क्या था, चेंज इन लेंथ। देखिए जो हम लोग का लेटरल होता है ना, लेटरल वाला सामान जो था वो लेंथ पे होता है और bulk modulus जो होता है वो वॉल्यूम पे होता है। और हम लोग नेक्स्ट जो पढ़ेंगे वो एरिया में होगा। ओके, जो पहला वाला पढ़े Young modulus, Young modulus वो लेंथ के लिए था, bulk modulus जो है वो वॉल्यूम के लिए है। और तीसरा वाला जो पढ़ेंगे Modulus of rigidity या फिर शियर, उसको शियर मतलब कि क्या बोलते थे, अभी थोड़ी देर पहले तो मैं बताई शियर मॉडुलस। ओके, तो वो जो शियर मॉडुलस होता है वो एरिया के लिए होता है। तो यहाँ bulk modulus में अगर आप लोगों से कोई वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन पूछ लिया जाए तो इसमें क्या हो जाएगा, स्ट्रेन होता है हम लोगों का कोई भी change in length upon original length, मतलब कि वो तो लेटरल की कंडीशन में था, ये वॉल्यूम है तो change in volume upon original volume हो जाएगा। When a uniform pressure is applied, मतलब जब हम लोग प्रेशर लगाएंगे बॉडी पे तो वो उसका जो प्रेशर और किसका रेशियो हो जाएगा, वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेन के। एंड जो प्रेशर लगाते हैं उसको नॉर्मल स्ट्रेस भी बोलते हैं। ओके, जो उस पर प्रेशर लगता है वो नॉर्मल स्ट्रेस कहलाता है। तो within the limit of elasticity the ratio of normal stress to volume strain is called the bulk modulus of the material of the body. Okay, इस तरीके से डायग्राम बना लीजिएगा। क्या इसमें प्रेशर लगाया हुआ है पी, डेल्टा पी, तो ये डेल्टा पी जो है ये हम लोग का बल्क स्ट्रेस है और delta P upon V bulk strain है। तो हम लोगों का इसका क्या हो जाएगा, वॉल्यूम इसका वी है और delta V, let the volume V of the body diminish by an amount delta V when the pressure on its surface increase by delta P. जब हम लोग प्रेशर लगाए तो वॉल्यूम जो है वो कुछ घटा है, जो प्रेशर है हम लोग का उसको नॉर्मल स्ट्रेस होगा वो। ओके, जैसा कि हम लोग पहले भी देख चुके हैं डिफिनेशन में, नॉर्मल स्ट्रेस हम लोग का डेल्टा पी है, volumetric strain delta V upon V है। तो bulk modulus का क्या फॉर्मूला होता है, स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन। देखिए पहली बात तो होता है ये इलास्टिक कांस्टेंट, इलास्टिक कांस्टेंट का टाइप है bulk modulus, और इलास्टिक कांस्टेंट का डेफिनेशन है स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन, लेकिन यहाँ पे bulk modulus है, बल्क वॉल्यूम के लिए होता है, तो ये यहाँ पे बस ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना है, तो volumetric stress upon volumetric strain हो जाएगा। और स्ट्रेस क्या होता है, वॉल्यूम के केस में प्रेशर होता है डेल्टा पी, और स्ट्रेन क्या होता है, चेंज इन लेंथ अपॉन, मतलब कि change upon original, change upon original. अब लेंथ होगा, वॉल्यूम होगा, एरिया होगा, क्या होगा ये आप लोगों पे डिपेंड कर, ये डिपेंड करता है। ये पूछा है कि इसमें तो bulk modulus का पूछा है, बल्क मतलब वॉल्यूम और वॉल्यूम मतलब चेंज इन वॉल्यूम, मतलब कि इसका जो स्ट्रेन का फॉर्मूला हो जाएगा वो हो जाएगा change in volume upon original volume. तो हम लोग का यहाँ से कप्पा का वैल्यू, सॉरी कप्पा बोल रहे हैं, कप्पा कुछ और चीज़ होता है, सॉरी। bulk modulus को डिनोट करते कैसे, K equal to minus delta P upon delta V upon V. Okay, तो द माइनस साइन, बस माइनस साइन यही इंक्रीज करता है क्या, जब प्रेशर हम लोग इस पर लगाएंगे तो वॉल्यूम डिक्रीज करेगा। तो ये हम लोग का है bulk modulus, इसको डिनोट किससे करते हैं, कैसे। ओके, ज़्यादा कुछ याद नहीं रखना है, बस ये सब याद रखिएगा। क्या, बस देखिए मैं अभी एक बात बोल रही हूँ, पाँच मिनट के लिए ध्यान से सुनिए। हम लोगों का इलास्टिक कांस्टेंट होता है स्ट्रेस अपॉन स्ट्रेन, ये तीन टाइप का होता है। पहला होता है लॉन्गिट्यूडनल, दूसरा होता है bulk modulus और तीसरा होता है हम लोग का Modulus of regidity. तो पहला जो होता है वो लेंथ के लिए है, दूसरा जो है वो वॉल्यूम के लिए है और तीसरा जो है वो एरिया के लिए है। तो पहला हम लोग का लेंथ के लिए है, लेंथ मतलब लेटरल मतलब लॉन्गिट्यूडनल। तो हम लोग पहला जो Young modulus निकालेंगे वो longitudinal stress upon longitudinal strain को डिवाइड करेंगे। दूसरा हम लोग का bulk modulus है, ये तो वॉल्यूम के लिए होता है, तो इसमें क्या करेंगे हम लोग volumetric stress upon volumetric strain को हम लोग डिवाइड करेंगे। और तीसरा होता है Modulus of regidity, मतलब ये एरिया के लिए होता है, तो इसमें क्या करेंगे हम लोग जो एरिया वाला हम लोग का स्ट्रेस होगा, ओके, उसको टेंजेंशियल एरिया भी कहते हैं उसको, और हम लोग जो एरिया होगा उसका मतलब नीचे जो स्ट्रेस डिवाइड करते हैं तो change in area upon original area से डिवाइड करेंगे। इस टाइप से आप लोगों को ध्यान रखना है। और क्या ध्यान रखना है, और ध्यान रखना है bulk modulus में जो हम लोग का स्ट्रेस होता है ना, जो वॉल्यूमेट्रिक स्ट्रेस होता है, वो हम लोगों का किसके बराबर होता है, डेल्टा पी के बराबर होता है, और ये माइनस में होता है। ओके, इस टाइप से करके आप लोगों को पूरा याद रखना है और अपने एग्जामिनेशन में अच्छे तरीके से खुद से बना के लिख लीजिएगा। और अगर सीबीएसई के स्टूडेंट है तो फिर मैं जो बोली हूँ वो समझ गए होंगे और उसको आप लोग अच्छे तरीके से लिख पाएंगे। तो समझ गए Modulus of regidity क्या होता है। देखिए, when a body is sheared, when a body is sheared the ratio of the tangential stress, okay, tangential stress to the shearing strain within the limit of elasticity is called modulus of rigidity of the material of the body. Okay, चलिए देखिए नीचे, देखिए डायग्राम देखिए हम लोगों का टेंजेंशियल स्ट्रेस इसमें क्या है, फोर्स अपॉन एरिया, और शियरिंग स्ट्रेन जो है वो थीटा हो जाएगा। ओके, और ये हम लोगों का ये हो जाएगा, ईटा से डिनोट करते हैं इसको, eta equal to F upon, मतलब कि हम लोग का स्ट्रेस क्या है, फोर्स अपॉन एरिया, और स्ट्रेन क्या है, थीटा, तो यहाँ हम लोगों का थीटा हो जाएगा। चलिए अब आगे देखिए, अब ख़त्म हो चुका है हम लोग का। अब हम लोग क्या देखेंगे, रिलेशन देखेंगे, रिलेशन बिटवीन इलास्टिक कांस्टेंट देखेंगे। तो देखिए ये वीडियो का लेंथ ऑलरेडी बड़ा हो चुका है, अब मैं नहीं आगे बता सकती हूँ। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग रिलेशन बिटवीन इलास्टिक कांस्टेंट देखेंगे। आज के वीडियो में हम लोग क्या देखें, आज के वीडियो में देखिए इलास्टिक कांस्टेंट क्या होता है, इसके टाइप कौन-कौन से हैं, वो सारे टाइप को मैं एक्सप्लेन की। और इस ये जो टाइप मैं बताई हूँ, अगर नहीं भी आप लोग एग्जाम में लिखिएगा ये सभी टाइप इतना एक्सप्लेन करके तो कोई बात नहीं है, लेकिन जब क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा Explainthefollowingterm Young modulus bulk modulus, तो आप लोग को ये लिखना होगा। और ये भी क्वेश्चन एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसलिए मुझे इसको कवर करना जरूरी था, इसलिए मैं आप लोगों को ये फर्स्ट लेक्चर में ही प्रोवाइड करवाई हूँ। ओके, तो हम लोग आज के वीडियो में क्या देखें, आज के वीडियो में हम लोग Young modulus, bulk modulus और Modulus of regidity समझे हैं। इतने अच्छे तरीके से मैं नोट्स दी हूँ, एक बार आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ओके, चलिए एक बार अच्छे तरीके से स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि आप लोग मेरे पास नोट्स के लिए नहीं आइएगा। पूरा कंप्लीट हो जाएगा ना, उसके बाद अगर मुझे मेरी मर्जी करेगी तो मैं आप लोगों को ये इसका नोट्स दे दूँगी। ओके, चलिए इसके लिए पहले स्क्रीनशॉट ले लीजिए, उसके बाद का बात होगा बाद में, क्योंकि सारे स्टूडेंट तो पैसा पे करके नहीं ना ले सकते। और जो भी स्टूडेंट अगर मुझसे पर्सनली मैसेज करके पीडीएफ मांगने आएंगे तो उस समय मैं जाकर पीडीएफ बनाऊंगी, तो वो मैं पीडीएफ का मेंटेनेंस चार्ज तो मैं ले ही लूँगी। और मैं नहीं चाहती हूँ आप सभी के पास अगर पैसा नहीं है, चलिए ये तो हम लोग बाद में देखेंगे। आज के वीडियो में यहीं तक रहने देते हैं। आज के वीडियो में हम लोग सीखे क्या Young modulus क्या होता है, bulk modulus क्या होता है और Modulus of regidity क्या होता है। ये फिजिक्स ऑनर्स और फिजिक्स सब्सिडरी दोनों के लिए इंपॉर्टेंट है। तो उम्मीद करते हैं आप दोनों स्टूडेंट इस वीडियो को देख के वीडियो को एंजॉय कर रहे होंगे। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसका relation between elastic constant derive करेंगे, जो कि एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। सोचने से अच्छा ये सोच लीजिए ये तो एग्जाम में आएगा ही, क्योंकि ये तो आने ही वाला है। ओके, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, thanks for watching my video.